नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। हम लोग time and distance स्टार्ट किए थे, जिसमें हम लोग का चार क्लास हो चुका है। आज हम लोग का पांचवा क्लास है। पिछले चार क्लास में हम लोगों ने बहुत सारे बेहतरीन कंसेप्ट सीखे और उस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस किए। आज के क्लास में हम लोग कुछ और बेहतरीन कंसेप्ट सीखने वाले हैं और उस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। चलिए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक बच्चा घर से विद्यालय जाते वक्त अपनी प्रारंभिक चाल की सात बटा ग्यारह चाल कर लेता है तो बाईस घंटे में पहुंचता है। अगर वह अपनी प्रारंभिक चाल से गया होता तो वह अपने कितने घंटे बचा लेता। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक बच्चा जो है घर से विद्यालय जाते वक्त अपनी चाल को सात बटा ग्यारह कर लेता है, जिसके वजह से उसे बाईस घंटा का समय लगता है। तो हमसे पूछ रहा है कि अगर वह अपनी प्रारंभिक चाल से ही जाता तो अपने कितने घंटा बचा लेता। देखिए हम यहाँ से चाल का रेशियो निकाल सकते हैं। हम यहाँ से चाल का रेशियो निकाल सकते हैं। देखिए हमने मान लिया कि जो उसका प्रारंभिक चाल था वह ग्यारह यूनिट था, यानी जो पहले था, पहले चाल कितना था ग्यारह यूनिट, और अब उसका चाल कितना हो गया। पहले चाल हमने मान लिया कि उसका चाल कितना है ग्यारह यूनिट, अब जो है अपने प्रारंभिक चाल का कितना कर ले रहा है सात बटा ग्यारह, यानी इस ग्यारह का हम सात बटा ग्यारह करेंगे कितना हो जाएगा सात यूनिट। यानी उसका पहले जो चाल था वह ग्यारह यूनिट था, अब उसका चाल कितना हो गया सात यूनिट हो गया। और देखिए घर से विद्यालय का दूरी क्या है बराबर है। अगर दूरी बराबर हो तो जो हमारा चाल का रेशियो होता है उसका अपोजिट रेशियो क्या होता है, समय का रेशियो होता है। यानी यहां से हमारा समय का रेशियो क्या हो जाएगा, समय का जो रेशियो हो जाएगा सेवन इज टू इलेवन का। यानी अगर चाल ज़्यादा है तो समय कम लगेगा, अगर चाल कम है तो समय ज़्यादा लगेगा। देखिए उसे कितना घंटा लग रहा है, ग्यारह घंटा लग रहा है, उसे ग्यारह यूनिट समय लग रहा है। अगर अपने प्रारंभिक चाल के सात बटा ग्यारह चाल से जा रहा है तो उसे ग्यारह यूनिट का समय लग रहा है। अगर वो प्रारंभिक चाल से जाता तो उसे कितना समय लग जाता, सात यूनिट का समय लग जाता। यानी कितना समय बचा लेता, चार यूनिट समय बचा लेता। अगर प्रारंभिक चाल से जाता तो चार यूनिट समय बच जाता। अगर वो प्रारंभिक चाल से नहीं जाके अपने प्रारंभिक चाल के सात बटा ग्यारह से जा रहा है तो कितना समय लग रहा है, ग्यारह यूनिट। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि बाईस घंटा का समय लग रहा है। यानी हमारा यहां से क्या निकल के आ गया कि ग्यारह यूनिट किसके बराबर है, बाईस घंटे के बराबर। तो हमें क्या निकालना था कि अगर वह प्रारंभिक चाल से जाता तो कितना समय बचा लेता। अगर वो प्रारंभिक चाल से जा रहा है तो कितना समय बचा रहा है, चार यूनिट समय बचा रहा है। यानी ग्यारह यूनिट बाईस घंटे के बराबर है तो एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, दो घंटे के बराबर।
तो चार यूनिट किसके बराबर हो जाएगा? आठ घंटा के बराबर। यहां से हमारा आंसर क्या निकल के आया कि अगर वो प्रारंभिक चाल से जाता तो अपने कितना घंटा बचा लेता? आठ घंटा समय बचा लेता। चलिए फिर से देख लेते हैं। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ कि एक बच्चा घर से विद्यालय जाते वक्त अपनी प्रारंभिक चाल की सात बटा ग्यारह चाल कर लेता है तो बाईस घंटा में पहुंचता है। अगर वह अपनी प्रारंभिक चाल से गया होता तो वह अपने कितने घंटे बचा लेता। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक बच्चा जो है घर से विद्यालय जा रहा है और वह अपनी प्रारंभिक चाल का सात बटा ग्यारह चाल कर ले रहा है, जिसके वजह से उसे घर से विद्यालय पहुंचने में कितना समय लग रहा है? बाईस घंटा का समय लग रहा है। तो हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा है कि अगर वह अपनी प्रारंभिक चाल से गया होता तो वह कितना घंटा समय बचा लेता। तो हम यहां से चाल का रेशियो सबसे पहले निकाल सकते हैं। देखिए हमारा क्या दिया हुआ है कि अब जो है वो अपनी प्रारंभिक चाल के सात बटा ग्यारह चाल से जा रहा है, तो हमने मान लिया कि उसका प्रारंभिक जो चाल है वह ग्यारह यूनिट है। अगर उसका प्रारंभिक चाल ग्यारह यूनिट है, यानी पहले उसका चाल ग्यारह यूनिट था, अब वह क्या कर रहा है, इस ग्यारह यूनिट का सात बटा ग्यारह यूनिट के चाल से जा रहा है, यानी ग्यारह का सात बटा ग्यारह निकालेंगे कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। यानी पहले उसका चाल अगर ग्यारह यूनिट था तो अब उसका चाल कितना हो गया, सात यूनिट। यानी यहां से हमारा चाल का रेशियो क्या निकल के आ गया, ग्यारह इस टू सात। और देखिए घर से विद्यालय का दूरी क्या है, बराबर है। घर से विद्यालय का दूरी बराबर है, यानी अगर दूरी बराबर हो तो जो हमारा चाल का रेशियो होता है उसका अपोजिट रेशियो क्या होता है, समय का रेशियो होता है। यानी यहां से समय का रेशियो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, ग्यारह इस टू सात का अपोजिट यानी सात इस टू ग्यारह हो जाएगा। यानी अगर प्रारंभिक चाल से वो जाता तो उसे सात यूनिट का समय लगता, लेकिन अब जो है वो अपने प्रारंभिक चाल के सात बटा ग्यारह यूनिट चाल से जा रहा है, यानी उसका समय कितना लग रहा है, ग्यारह यूनिट का समय लग रहा है। देखिए अगर प्रारंभिक और चाल से जाता तो समय कितना लगता, सात यूनिट का, और अब जो अपना चाल कम करके जा रहा है तो कितना समय लग रहा है, ग्यारह यूनिट का। यानी पहले के अपेक्षा कितना ज़्यादा लग रहा है, चार यूनिट ज़्यादा समय लग रहा है। यानी अगर वह प्रारंभिक चाल से जाता तो कितना यूनिट समय बचा लेता, चार यूनिट समय बचा लेता। लेकिन हमें समय क्या निकालना था, घंटा में निकालना था। तो देखिए अगर वो अपने प्रारंभिक चाल के सात बटा ग्यारह चाल से जा रहा है तो कितना समय लग रहा है, ग्यारह यूनिट का समय लग रहा है। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया है कि बाईस घंटा का समय लग रहा है, यानी इस ग्यारह यूनिट का वैल्यू क्या है, बाईस घंटा है। तो यहां से हमारा एक यूनिट का वैल्यू क्या निकल के आ जाएगा, दो घंटा। अगर वह प्रारंभिक चाल से गया होता तो कितना समय बचा रहा है, सात यूनिट का, चार यूनिट का समय बचा रहा है। यानी यहां से चार यूनिट किसके बराबर निकल के आ गया, आठ घंटा का के बराबर निकल के आ गया। यानी वह अपने प्रारंभिक चाल से गया होता तो कितना समय बचा लेता, आठ घंटा का समय बचा लेता। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, आठ घंटा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया कि एक कार अपनी सामान्य चाल की पाँच बटा सात चाल से बयालीस किलोमीटर की दूरी एक घंटा चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड में तय करती है, तो कार्य की सामान्य चाल कितनी है। हमें क्या निकालना है, कार्य की सामान्य चाल निकालना है। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक कार्य जो है अपनी सामान्य चाल के, एक कार्य जो है अपनी सामान्य चाल के पाँच बटा सात चाल से अगर जाए तो जो है एक घंटा चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड का समय लग रहा है बयालीस किलोमीटर के दूरी तय करने में। तो देखिए अगर बराबर दूरी हो तो जो हमारा चाल का रेशियो होता है उसका अपोजिट रेशियो क्या होता है, समय का रेशियो होता है। यानी अगर वह अपने चाल को जो है पाँच बटा सात से गुना कर रहे हैं तो समय क्या हो जाएगा, उसका जो वास्तविक समय लग रहा होगा उस समय का क्या हो जाएगा, यानी समय का जो रेशियो हो जाएगा चाल के रेशियो के अपोजिट, यानी समय जो हो जाएगा सात बटा पाँच से गुना हो जाएगा। यानी अगर वह अपने वास्तविक चाल के सामान्य चाल के पाँच बटा सात चाल से जाएगा तो उसका जो वास्तविक समय लग रहा होगा उस समय का क्या हो जाएगा, सात बटा पाँच गुना समय हो जाएगा। अब देखिए हमें सात बटा पाँच गुना समय, यानी अभी जो समय लग रहा है जब चाल वो अपना पाँच बटा सात गुना चाल कर ले रहा है तो हमारा समय क्वेश्चन में वो दिया हुआ है कि बयालीस किलोमीटर का दूरी तय करने में कितना समय लग रहा है, एक घंटा चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड का समय लग रहा है। यानी यहाँ हमें जो है सात बटा पाँच यूनिट का वैल्यू दिया हुआ है एक घंटा चालीस मिनट और अड़तालीस सेकेंड। हमें क्या दिया हुआ है कि एक घंटा चालीस मिनट अड़तालीस सेकेंड। तो देखिए हम यहां से क्या लिख सकते हैं, सात यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, हम यहां से पांच से गुना करेंगे ये हो जाएगा पांच घंटा, हम चालीस मिनट में पांच से गुना करेंगे ये किसके बराबर हो जाएगा दो सौ मिनट। हम अड़तालीस सेकेंड में अगर पांच से गुना करेंगे ये किसके बराबर हो जाएगा दो सौ चालीस सेकेंड। देखिए हमें यहां कुछ ऐसा बनाना है कि जो हम सात से भाग दें, यानी हमें एक यूनिट का वैल्यू चाहिए, हम यहाँ सात से भाग दें तो ये आसानी से कट जाए। तो हम यहाँ से 200 मिनट में से 120 मिनट निकाल के, यानी 120 मिनट किसके बराबर होगा, दो घंटे के बराबर, यानी हम यहाँ से 120 मिनट निकाल के इसमें ऐड करें तो ये किसके बराबर हो जाएगा, ये जो हो जाएगा सात घंटे के बराबर। और यहाँ से 120 मिनट निकल गया, बचा कितना 80 मिनट। और हम 240 सेकेंड को क्या लिख सकते हैं, चार मिनट, यानी हम यहां से लिख सकते हैं चौरासी मिनट। यानी सात यूनिट किसके बराबर हो गया, सात घंटा चौरासी मिनट के बराबर। तो यहां से एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, एक घंटा, हम चौरासी को सात से काटेंगे ये कितना हो जाएगा बारह मिनट। यानी अगर वह अपने वास्तविक चाल से बयालीस किलोमीटर अगर दूरी गया होता तो उसका कितना समय लगता, एक घंटा बारह मिनट का समय लगता। अगर वह अपने वास्तविक चाल के पांच बटा सात चाल से जा रहा है तो कितना समय लग रहा है, एक घंटा चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड का समय लग रहा है। अब देखिए हमें उसका वास्तविक जो है यानी सामान्य चाल का जो, जो अगर चाल से जाता जो समय लगता वो समय हमारा निकल के आ गया, और दूरी हमें क्वेश्चन में पता है तो हम यहाँ से चाल निकाल सकते हैं। अब देखिए हम यहाँ से हम यहाँ से एक घंटा और प्लस का क्या है बारह मिनट, एक घंटा बारह मिनट, हम एक घंटा बारह मिनट को हम क्या लिख सकते हैं, एक घंटा प्लस का बारह बटा साठ घंटा, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, एक घंटा प्लस का एक बटा पाँच घंटा, यानी हम इसे लिख सकते हैं छः बटा पाँच घंटा। हमारा जो है अगर सामान्य चाल से गया होता तो कितना समय लगता, छः बटा पाँच घंटा का समय लगता। तो हमारा दूरी दिया हुआ है तो हम यहाँ से चाल निकाल सकते हैं। सामान्य चाल, सामान्य चाल क्या हो जाएगा, दूरी हमारा कितना है बयालीस किलोमीटर, दूरी क्या है बयालीस किलोमीटर और समय कितना है छः बटा पाँच घंटा। यहाँ से हमारा पाँच ऊपर चला जाएगा, ये हो जाएगा बयालीस गुने पाँच बटा छः किलोमीटर पर घंटा। हम इसे छः से काटेंगे, ये सात बार में जाएगा। हम इसे क्या लिख सकते हैं पैंतीस किलोमीटर पर घंटा। हमारा सामान्य चाल क्या निकल के आ गया पैंतीस किलोमीटर पर घंटा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक कार अपनी सामान्य चाल की पाँच बटा सात चाल से बयालीस किलोमीटर की दूरी एक घंटा चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड में तय करती है, तो गाड़ी की सामान्य चाल कितनी है। हमें क्या निकालना है, गाड़ी की सामान्य चाल निकालना है। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया है कि कार जो है अपनी सामान्य चाल का पाँच बटा सात गुना कर ले रहा है। कार जो है अपनी सामान्य चाल का पाँच बटा सात गुना कर ले रहा है, तो अगर बराबर दूरी हमें तय करना है तो चाल का जो रेशियो होगा, चाल का जो रेशियो होगा उसका अपोजिट रेशियो क्या होगा, हमारा समय का रेशियो होगा। यानी अगर चाल का रेशियो फाइव इज टू सेवन है या हमारा चाल का रेशियो क्या है, ओरिजिनल चाल जो होगा सात यूनिट होगा, तो अब चाल कितना हो गया पाँच यूनिट। तो जो समय लगेगा, पहले जो समय लग रहा होगा पाँच यूनिट का समय लग रहा होगा, तो अब समय कितना लगेगा, सात यूनिट का समय लगेगा। यानी हम सीधा सा ये याद रखें कि अगर दूरी बराबर हो तो जो हमारा चाल का रेशियो होगा उसका अपोजिट रेशियो क्या होगा, समय का रेशियो होगा। यानी अगर चाल जो है पाँच बटा सात से गुना कर लिया तो समय कितना हो जाएगा, सात बटा पाँच से गुना हो जाएगा। यानी कोई अगर सामान्य चाल से जा रहा होगा तो हमने मान लिया कि एक यूनिट का समय अगर लग रहा होगा तो उस एक यूनिट का सात बटा पाँच गुना समय लगने लगा। और हमें ये दिया हुआ है कि अगर सामान्य चाल के पाँच बटा सात चाल से जा रहा है तो समय कितना लग रहा है, एक घंटा चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड का। यानी ये जो सात बटा पाँच यूनिट समय है इसका वैल्यू हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है एक घंटा चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड। यानी सात बटा पाँच यूनिट किसके बराबर है, एक घंटा चालीस मिनट अड़तालीस सेकंड के बराबर। तो यहाँ से हमारा सात यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, हम पाँच से गुना करेंगे, यानी पाँच घंटा चालीस में हम पाँच से गुना करेंगे दो सौ मिनट, और अड़तालीस में हम पाँच से गुना करेंगे ये किसके बराबर हो गया दो सौ चालीस सेकेंड। अब हम कुछ ऐसा लिखें यहाँ पे ताकि हम सात से काटे तो आसानी से कट जाए। तो देखिए हम 200 मिनट में से 120 मिनट निकालेंगे किसके बराबर हो जाएगा, दो घंटे के बराबर। यानी हम लिख सकते हैं यहाँ से दो घंटा हम इस पाँच घंटा में ऐड करेंगे, ये हो जाएगा सात घंटा। अब यहाँ कितना बच गया अस्सी मिनट, और 240 सेकेंड को हम क्या लिख सकते हैं, 240 सेकेंड को हम लिख सकते हैं चार मिनट, यानी 80 मिनट यहाँ का और चार मिनट यहाँ का, ये कितना हो गया? चौरासी मिनट, यानी सात घंटा चौरासी मिनट हो गया सात यूनिट के बराबर। तो यहाँ से एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगा? एक घंटा बारह मिनट के बराबर। यानी जो अगर सामान्य चाल से जाता और बयालीस किलोमीटर की दूरी तय करने में उसका जो समय लगता, वो समय हमारा यहाँ से निकल के आ गया कि एक घंटा बारह मिनट का समय लगता। तो हमें क्वेश्चन में पूछ क्या रहा था? सामान्य चाल पूछ रहा था। तो अगर हमें समय पता चल गया और दूरी हमें पता है तो हम यहाँ से चाल निकाल सकते हैं। लेकिन यह एक घंटा और बारह मिनट है तो हमें इसे टोटल को घंटा में चेंज करा करना है, यानी एक घंटा प्लस का बारह मिनट है। तो हम बारह में अगर साठ से भाग देंगे तो ये भी हमारा घंटा में चेंज हो जाएगा। हम इसे सॉल्व किए, हमारा यहाँ से घंटा कितना निकल के आ गया? छः बटा पाँच घंटा। यानी वो अगर सामान्य चाल से जाता तो बयालीस किलोमीटर दूरी तय करने में कितना समय लगता? छः बटा पाँच घंटा समय लगता। अब देखिए हमें क्या निकालना था? चाल निकालना था। दूरी हमें पता है बयालीस किलोमीटर और जो हमारा समय क्या निकल के आया? छः बटा पाँच घंटा। तो बयालीस में हम छः बटा पाँच से भाग देंगे, हमारा आंसर क्या निकल के आ गया? पैंतीस किलोमीटर पर घंटा। यानी सामान्य चाल क्या होगा? पैंतीस किलोमीटर पर घंटा होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन दिया कि 45 किलोमीटर की दूरी तय करने में अभय को समीर से दो घंटा ज्यादा लगते हैं। यदि अभय अपनी दुगुनी चाल से चलता है तो उसे समीर से एक घंटा कम समय लगता है, तो समीर की चाल ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है? समीर की चाल निकालना है। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? हमें क्वेश्चन में दो लोग दिया हुआ है, समीर और दूसरा कौन है? अभय है। हमें दो लोग दिया हुआ है, समीर और अभय। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि अभय को जो है समीर से दो घंटा ज्यादा समय लग रहा है। अभय को समीर से दो घंटा ज्यादा समय लग रहा है। अगर अभय जो है अपनी स्पीड को दुगुना कर ले, अगर अभय स्पीड को दुगुना कर ले तो समीर से एक घंटा कम समय लग रहा है। यानी अभय जो है अगर अपनी स्पीड को दुगुना कर ले तो समीर से एक घंटा कम समय लग रहा है, यानी माइनस का एक घंटा लगने लग रहा। देखिए हमने मान लिया कि अभय जो है पहले, यानी अभय जो है पहले भी स्पीड से जा रहा था, भी स्पीड से जा रहा था और टी समय लग रहा था, भी स्पीड से जा रहा था और टी समय लग रहा था। दूरी तो हमें बराबर तय करना है। अगर जो है अपनी स्पीड को दुगुना कर ले, यानी अब जो है अभय अपनी स्पीड को टू भी कर लिया, तो समय क्या होगा? समय जो है दूरी तो हमें बराबर तय करना है, अगर वेग दुगुना हो जाएगा तो समय आधा लगेगा, यानी पहले समय हमारा टी लग रहा था, अब समय क्या हो जाएगा? टी बटा टू। देखिए यहां से यहां तक हमारा समय का डिफरेंस कितना है। अगर स्पीड को दुगुना कर रहा है तो एक घंटा कम समय लग रहा है और समान स्पीड से जा रहा है तो दो घंटा ज़्यादा समय लग रहा है, यानी समय का कितना डिफरेंस हो गया? तीन घंटा का डिफरेंस हो गया। और यहाँ हम टी में देखें, यानी पहले समय टी लग रहा था, अब समय कितना लग रहा है? टी बटा टू, यानी अब यहाँ से डिफरेंस हमारा कितना हो जाएगा? टी में से हम टी, टी बटा टू माइनस करेंगे, यानी यहाँ से हमारा समय निकल के आ जाएगा जो है टी माइनस का टी बटा टू, ये किसके बराबर हो जाएगा? तीन घंटा के बराबर।
हम टी में से टी बटा टू माइनस करेंगे, ये किसके बराबर हो जाएगा, टी बटा टू के बराबर। ये किसके बराबर हमारा हो गया, तीन घंटे के बराबर। तो यहाँ से हमारा टी का वैल्यू निकल के आ गया, टी किसके बराबर हो गया, छः घंटे के बराबर। यानी अभय अगर सामान्य स्पीड से जाता तो उसे कितना समय लग जाता, छः घंटा का समय लग जाता। अभय जो अपने सामान्य स्पीड से जाता तो छः घंटा का समय लग जाता। और हमें क्वेश्चन में ये दिया हुआ है कि समीर को जो है अभय से, यानी अभय को जो है समीर से दो घंटा ज़्यादा समय लग रहा है, यानी समीर को अभय से क्या होगा, दो घंटा कम समय लगेगा। यानी समीर को कितना समय लग जाएगा, चार घंटा का समय लग जाएगा। समीर को है जो है चार घंटा का समय लग जाएगा। अब देखिए हमें पूछ क्या रहा था क्वेश्चन में कि समीर का स्पीड निकालना था और हमें क्वेश्चन में दूरी दिया हुआ है, दूरी कितना तय करना है 45 किलोमीटर, और समय, समीर को कितना समय लग रहा है, समीर को जो समय लग रहा है चार घंटा का समय लग रहा है। तो हम यहाँ से समीर का स्पीड निकाल सकते हैं, समीर की चाल हम निकाल सकते हैं। समीर की चाल क्या हो जाएगा, हमें दूरी कितना तय करना है 45 किलोमीटर, और हमारा समय क्या निकल के आ गया चार घंटा। हम इसे सॉल्व करेंगे, हम इसे चार से काटेंगे, ये ग्यारह बार में जाएगा, एक बटा चार किलोमीटर पर घंटा। यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, ग्यारह सही एक बटा चार किलोमीटर पर घंटा। समीर का स्पीड क्या होगा, ग्यारह सही एक बटा चार किलोमीटर पर घंटा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि 45 किलोमीटर की दूरी तय करने में अभय को समीर से दो घंटा ज़्यादा लगते हैं। यदि अभय अपनी दुगुनी चाल से चलता है तो उसे समीर से एक घंटा कम समय लगता है, तो समीर की चाल ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, समीर की चाल निकालना है। और हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि अभय को जो है समीर से दो घंटा ज़्यादा समय लग रहा है, अभय को जो है समीर से दो घंटा ज़्यादा समय लग रहा है। अगर अभय अपनी स्पीड को दुगुना कर ले, अभय जो अपनी चाल को दुगुना कर ले, तो समीर से एक घंटा कम समय लगेगा। तो देखिए हमने मान लिया कि अभय जो है पहले भी स्पीड से जा रहा था तो उसे टी समय लग रहा था, अब जो है अपनी चाल को दुगुना कर रहा है, यानी अब टू भी से जाएगा तो समय क्या लगेगा, दूरी तो बराबर तय करना है, अगर चाल को दुगुना कर लेगा तो समय क्या हो जाएगा, समय आधा हो जाएगा। यानी पहले टी समय लग रहा था तो अब समय कितना लगेगा, टी बटा टू, यानी यहाँ से समय का डिफरेंस कितना हो जाएगा, हम टी में से टी बटा टू का माइनस करेंगे, यानी यहाँ से जितना समय का डिफरेंस होगा वो किसके बराबर होगा, यहाँ हमारा दो घंटा ज़्यादा लग रहा था और अब जो है एक घंटा कम लगने लगा, यानी यहाँ से घंटा में डिफरेंस कितना निकल के आया, तीन घंटा। यानी हम टी में से टी बटा टू माइनस करेंगे, ये किसके बराबर हो जाएगा, तीन घंटा के बराबर। यहाँ से हम सॉल्व करेंगे टी बटा टू किसके बराबर हो गया, तीन घंटा के बराबर, तो टी हमारा किसके बराबर हो जाएगा, छः घंटा के बराबर। अब हमारा टी का वैल्यू निकल के आ गया, यानी समीर जो है अपने सामान्य स्पीड से जाता तो जितना समय लगता 45 किलोमीटर जाने में, वो हमारा समय निकल के आ गया छः घंटा। और हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि अभय को जो अभय हमारा जो है अभय का समय निकल के आ गया, और हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि समीर को जो है अभय से दो घंटा कम समय लग रहा है, यानी अभय से दो घंटा कम समय लग रहा है। अभय का समय हमारा क्या निकल के आ गया, छः घंटा का। तो समीर का कितना समय लग जाएगा, चार घंटा। दो घंटा अभय से कम लग रहा है। अब समीर का हमें समय पता चल गया और दूरी हमें क्वेश्चन में दिया है पैंतालीस किलोमीटर। हमसे पूछ क्या रहा है, समीर की चाल। समीर का हमें समय पता चल गया, दूरी हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो हम यहाँ से चाल निकाल सकते हैं। समीर का चाल क्या हो जाएगा, पैंतालीस किलोमीटर में हम भाग देंगे चार घंटा से, हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, ग्यारह सही एक बटा चार किलोमीटर पर घंटा। समीर का स्पीड क्या होगा, ग्यारह सही एक बटा चार किलोमीटर पर घंटा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया कि ए और बी क्रमशः आठ किलोमीटर पर घंटा और तेरह किलोमीटर पर घंटा की चाल से एक ही दिशा में चलना शुरू करते हैं। चार घंटा बाद ए अपनी चाल दुगुनी कर लेता है तथा बी अपनी चाल एक किलोमीटर पर घंटा कम कर लेता है और एक निश्चित स्थान पे दोनों व्यक्ति एक ही समय पर पहुंचते हैं, तो कुल कितने घंटा की यात्रा थी। हमें क्या निकालना है, यात्रा का समय निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, दो व्यक्ति दिया हुआ है ए और बी, और दोनों का हमें स्पीड दिया हुआ है, ए और बी हमें दोनों का स्पीड दिया हुआ है। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि चार घंटा बाद, यानी चार घंटा तक दोनों जो है अपने स्पीड से चल रहे हैं, यानी ए आठ किलोमीटर पर घंटा के स्पीड से और बी जो है तेरह किलोमीटर पर घंटा के स्पीड से चल रहा है चार घंटा तक। और चार घंटा बाद ए अपनी स्पीड को दुगुना कर रहा है और बी अपनी स्पीड में एक किलोमीटर का कमी कर रहा है। तो देखिए ए जो है अगर चार घंटा तक चलेगा, ए जो है चार घंटा तक अगर अपने स्पीड से चले, यानी ए का स्पीड क्या है आठ किलोमीटर पर घंटा, यानी आठ किलोमीटर पर घंटा के स्पीड से अगर चार घंटा चलेगा तो कितना दूरी तय करेगा, बत्तीस किलोमीटर, बत्तीस किलोमीटर का दूरी तय कर लेगा। और बी जो है, बी जो है अगर अपने स्पीड से चलेगा चार घंटा, यानी बी का स्पीड क्या है तेरह किलोमीटर पर घंटा, चार घंटा स्पीड से अपने चलेगा तो कितना दूरी तय कर लेगा, बावन किलोमीटर। यानी बी जो है ए से कितना आगे निकल जाएगा, बी जो है ए से कितना आगे निकल जाएगा, बीस किलोमीटर आगे निकल जाएगा। बी जो है ए से बीस किलोमीटर आगे निकल जाएगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि चार घंटा बाद ए जो है अपनी स्पीड को दुगुना कर रहा है। अब जो है ए अपना स्पीड कैसे कर रहा है, ए जो है अपना स्पीड जो है दुगुना कर लेगा, यानी आठ किलोमीटर पर घंटा स्पीड था, अब जो ए का स्पीड है सोलह किलोमीटर पर घंटा है। और बी जो है, बी जो है, बी अपनी स्पीड को क्या कर रहा है, एक किलोमीटर से कम कर रहा है, यानी बी का स्पीड कितना था तेरह किलोमीटर पर घंटा, अब जो है बी का स्पीड हो गया बारह किलोमीटर पर घंटा।
और हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक निश्चित दूरी पे दोनों व्यक्ति एक ही समय पे पहुंच रहे हैं, यानी अब जो है ए हर एक घंटा में, बी जो है एक घंटा में 12 किलोमीटर चलेगा और ए जो है एक घंटा में 16 किलोमीटर चलेगा। और ए को जो है 4 किलोमीटर ज़्यादा चल रहा है और इस 20 किलोमीटर को कवर करना है, ए को जो है इस 20 किलोमीटर को कवर करना है, तभी तो दोनों व्यक्ति एक ही साथ एक स्थान पे पहुंचेंगे। यानी इस 20 किलोमीटर को कवर करना है और ए जो है हर एक घंटा में, एक घंटा में कितना दूरी तय करेगा, एक घंटा में बी की अपेक्षा कितना ज़्यादा दूरी तय करेगा, यानी 16 किलोमीटर माइनस का 12 किलोमीटर। यानी हर एक घंटा में ए जो है कितना ज़्यादा दूरी तय करेगा, 4 किलोमीटर ज़्यादा दूरी तय करेगा। और ए को कितना दूरी कवर करना था, ए को जो है 20 किलोमीटर दूरी कवर करना था, यानी 20 किलोमीटर कवर करने के लिए कितना समय लग जाएगा। अगर एक घंटा में 4 किलोमीटर कवर हो रहा है तो 20 किलोमीटर कितने घंटा में कवर होगा, यानी हम इस साइड 5 से गुना करेंगे तो इस साइड भी हमें 5 से गुना करना पड़ेगा, यानी 5 घंटे में 20 किलोमीटर कवर हो जाएगा। देखिए पहले जो है, पहले यात्रा चार, चार घंटा का हो चुका है और इस 20 किलोमीटर को कवर करने के लिए कितना घंटा का यात्रा और करना पड़ रहा है, 5 घंटा का और यात्रा करना पड़ रहा है। हमसे क्या पूछ रहा था, कुल समय, यानी यहां से हमारा कुल समय क्या निकल के आ जाएगा, कुल समय, कुल समय जो हो जाएगा हमारा 4 घंटा पहले का और प्लस का 5 घंटा अभी का, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, 9 घंटा। यानी यात्रा का कुल समय कितना होगा, 9 घंटा का होगा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ए और बी क्रमशः 8 किलोमीटर पर घंटा और 13 किलोमीटर पर घंटा की चाल से एक ही दिशा में चलना शुरू करते हैं। 4 घंटा बाद ए अपनी चाल दुगुनी कर लेता है तथा बी अपनी चाल 1 किलोमीटर पर घंटा कम कर लेता है और एक निश्चित स्थान पे दोनों व्यक्ति एक ही समय पर पहुंचते हैं, तो कुल कितने घंटा की यात्रा थी, हमें यात्रा का घंटा निकालना था। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, दोनों का स्पीड दिया हुआ है, दोनों व्यक्ति का हमें स्पीड दिया हुआ है। ए का जो स्पीड है 8 किलोमीटर पर घंटा और बी का स्पीड जो है 13 किलोमीटर पर घंटा। और हमें क्वेश्चन में दे रहा है कि 4 घंटा बाद ए जो है अपनी स्पीड दुगुनी कर रहा है और बी अपनी स्पीड में से 1 किलोमीटर पर घंटा कम कर रहा है। तो देखिए 4 घंटे तक अपने जो पहले जो स्पीड दिया हुआ है उसी स्पीड से चल रहे होंगे, यानी ए जो है 8 किलोमीटर पर घंटा के स्पीड से 4 घंटा चला होगा, कितना दूरी तय करेगा, 32 किलोमीटर। और बी जो है तेरह घंटा, तेरह, तेरह किलोमीटर पर घंटा के स्पीड से चला होगा 4 घंटा के लिए, यानी कितना दूरी तय कर लेगा, 52 किलोमीटर का। अब देखिए ए जो है उस 4 घंटा में 32 किलोमीटर का दूरी तय किया और बी जो है 52 किलोमीटर का दूरी तय किया, यानी बी जो है ए से कितना आगे निकल जाएगा, 20 किलोमीटर आगे निकल जाएगा।
अब हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि दोनों एक निश्चित स्थान पे एक ही समय में पहुंचते हैं, और हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, चार घंटे बाद ए जो है अपनी चाल को दुगुना कर रहा है और बी अपनी चाल में से एक किलोमीटर पर घंटा कम कर रहा है। अब देखिए ए का जो चाल था आठ किलोमीटर पर घंटा था, चार घंटे बाद उसका चाल क्या हो जाएगा, सोलह किलोमीटर पर घंटा, और बी का जो चाल तेरह किलोमीटर पर घंटा था, चार घंटे बाद उसका चाल क्या हो जाएगा, बारह किलोमीटर पर घंटा। अब देखिए दोनों अगर एक घंटा चलेंगे तो ए जो है एक घंटा में सोलह किलोमीटर चलेगा और बी एक घंटा में कितना चलेगा, बारह किलोमीटर। चार घंटे के बाद ए जो है एक घंटा में सोलह किलोमीटर चलेगा और बी एक घंटा में बारह किलोमीटर चलेगा, यानी एक घंटा में ए कितना ज़्यादा चल जाएगा, चार किलोमीटर ज़्यादा चल जाएगा एक घंटा में ए। और देखिए ए को कितना ज़्यादा कवर करना पड़ेगा, क्योंकि बी जो है पहले बीस किलोमीटर आगे निकल चुका है, यानी इस बीस किलोमीटर को तो ए को कवर करना पड़ेगा। अगर ये बीस किलोमीटर ए कवर कर लेता है तो यात्रा पूरा हो जाएगा, यानी चार किलोमीटर कवर करने में एक घंटा का समय लग रहा है, तो बीस किलोमीटर कवर करने में कितना समय लग जाएगा, पाँच घंटा का समय लग जाएगा। यानी पहले चार घंटा तो यात्रा हो चुका था, उसके बाद पाँच घंटा और यात्रा हो रहा है, यानी यात्रा का कुल समय क्या हो जाएगा, चार घंटा प्लस का पाँच घंटा, हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, नौ घंटा। यानी यात्रा का कुल समय कितना होगा, नौ घंटा का यात्रा का कुल समय होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया हुआ कि एक ट्रेन एक कार से तीस प्रतिशत तेज दौड़ती है, दोनों एक साथ एक ही बिंदु ए से चलना प्रारंभ करती है और अठहत्तर किलोमीटर दूर स्थित बिंदु बी पर एक ही समय पर पहुंचती है, क्योंकि रास्ते में ट्रेन अपना नौ मिनट बर्बाद करती है। तो कार की चाल क्या है, हमें कार की चाल निकालना है। देखिए हम यहाँ से चाल का रेशियो निकाल सकते हैं, हम यहाँ से चाल का रेशियो निकाल सकते हैं, हम यहाँ से चाल का रेशियो निकाल सकते हैं कार, और दूसरा हमें क्या दिया हुआ है, ट्रेन। देखिए हमें क्या दिया हुआ है कि ट्रेन जो है कार से तीस प्रतिशत तेज दौड़ती है, यानी ट्रेन कार का जो स्पीड अगर हंड्रेड परसेंट होगा तो ट्रेन का स्पीड कितना होगा, एक सौ तीस परसेंट। यानी यहां से हमारा रेशियो क्या आ गया, दस इस टू तेरह। यानी कार का जो स्पीड अगर दस यूनिट होगा तो ट्रेन का स्पीड कितना होगा, तेरह यूनिट। अब देखिए दूरी हमारा क्या दिया हुआ है, दूरी बराबर है। अगर दूरी बराबर है तो जो हमारा चाल का रेशियो होगा उसका अपोजिट रेशियो क्या होगा, हमारा समय का रेशियो होगा। यानी यहां से समय का हमारा रेशियो क्या हो जाएगा, समय का जो रेशियो हो जाएगा तेरह इस टू दस। यानी कार को अगर तेरह यूनिट समय लगेगा तो ट्रेन को कितना लग रहा है, दस यूनिट समय। ट्रेन को कार से कितना कम समय लग रहा है, ट्रेन को कार से तीन यूनिट कम समय लग रहा है। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया कि दोनों जो है एक ही समय पे पहुंच रहे हैं, दोनों जो है एक ही समय पे पहुंच रहे हैं, क्योंकि ट्रेन जो है अपना रास्ता में नौ मिनट बर्बाद कर रही है। यानी ये जो तीन यूनिट एक्स्ट्रा लग रहा था, कार को जो तीन यूनिट ट्रेन की अपेक्षा एक्स्ट्रा लग रहा था समय, तो ट्रेन ने अपना तीन यूनिट समय बर्बाद किया, यानी ट्रेन भी अब तेरह यूनिट समय में पहुंच रही है। यानी इस तीन यूनिट का हमारा वैल्यू क्या निकल के आया, हमें क्वेश्चन में क्या दिया कि नौ मिनट समय बर्बाद कर रही है, और यहाँ कितना बर्बाद कर रही है, तीन मिनट, तीन यूनिट, यानी तीन यूनिट का हमें वैल्यू क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, नौ मिनट। तीन यूनिट का वैल्यू हमें क्या दिया है, नौ मिनट, यानी एक यूनिट किसके बराबर निकल के आ गया, तीन मिनट के बराबर। अब हमें क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है हमसे, कार की चाल, यानी कार जो है दूरी को तय करने में कितना समय ले रही है, तेरह यूनिट का समय, एक यूनिट तीन मिनट के बराबर है, तो तेरह यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, उनचालीस मिनट के बराबर। यानी कार जो है उनचालीस मिनट में कितना दूरी तय कर रही है, कार जो है, कार उनचालीस मिनट में, उनचालीस मिनट में कितना दूरी तय कर रही है, अठहत्तर किलोमीटर, अठहत्तर किलोमीटर। हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था कि कार की स्पीड। हम स्पीड कैसे काउंट करते हैं, हम अगर साठ किलोमीटर में, साठ मिनट में तय की गई दूरी, साठ मिनट में तय की गई जो दूरी होता है उसे हम, यानी एक घंटा में तय की गई दूरी को हम क्या मानते हैं, स्पीड मानते हैं। अब देखिए कार जो है उनचालीस मिनट में अगर अठहत्तर किलोमीटर दूरी तय कर रही है तो साठ मिनट में कितना दूरी तय करेगी, यानी हम इसे काटेंगे, तेरह से काट लेते हैं, यानी तीन मिनट में, तीन मिनट में कार कितना दूरी तय करेगी, तेरह से काटेंगे, ये कितने बार में जाएगा, ये जाएगा हमारा छः बार में। तीन मिनट में जो कार जो है छः किलोमीटर दूरी तय करेगी। तो अगर हम यहाँ से बीस से गुना करेंगे, यानी साठ मिनट में इस साइड अगर हम बीस से गुना करें तो इस साइड भी हमें बीस से गुना करना पड़ेगा। साठ मिनट में कार जो है कितना दूरी तय करेगी, बीस से गुना करेंगे एक सौ बीस किलोमीटर, यानी कार जो है साठ मिनट में एक सौ बीस किलोमीटर दूरी तय कर रही है, यानी एक घंटा में एक सौ बीस किलोमीटर दूरी तय कर रही है। यानी कार की जो चाल है, कार की चाल हमारा क्या निकल के आ गया, एक सौ बीस किलोमीटर पर घंटा। हमें क्वेश्चन में क्या निकालना था, कार की चाल निकालना था। हमारा कार की चाल क्या निकल के आ गया, एक सौ बीस किलोमीटर पर घंटा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक ट्रेन एक कार से तीस प्रतिशत तेज दौड़ती है, दोनों एक साथ एक ही बिंदु ए से चलना प्रारंभ करती है और अठहत्तर किलोमीटर दूर स्थित बिंदु बी पर एक ही समय पर पहुंचती है, क्योंकि रास्ते में ट्रेन अपना नौ मिनट बर्बाद करती है। तो कार की चाल क्या है, हमें निकालना था कार की चाल निकालना था। देखिए हम यहाँ से कार और ट्रेन के चाल का हम रेशियो निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ट्रेन जो है कार से 30 प्रतिशत तेज दौड़ती है। यानी अगर कार का जो स्पीड 100 परसेंट होगा तो ट्रेन का स्पीड कितना होगा? 130 परसेंट। यानी यहाँ से चाल का हमारा रेशियो क्या आ गया? दस इस टू तेरह। यानी कार का जो स्पीड है अगर 10 यूनिट है तो ट्रेन का स्पीड कितना है? तेरह यूनिट। और दूरी हमें क्या तय करना है? बराबर दूरी तय करना है। तो जो हमारा स्पीड का रेशियो होगा उसका अपोजिट रेशियो क्या होगा? हमारा टाइम का रेशियो होगा, क्योंकि दूरी बराबर तय करना है। यानी समय का हमारा यहाँ से रेशियो क्या हो जाएगा? तेरह इस टू दस। यानी कार जो है उस दूरी को तय करने में तेरह यूनिट का समय लेती उस स्पीड से, तो ट्रेन कितना समय लेती? दस यूनिट का समय। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि ट्रेन जो है रास्ते में अपना नौ मिनट बर्बाद कर दे रही है, जिसके कारण दोनों एक ही समय पर पहुंच रहे हैं। यहाँ जो है ट्रेन अपना कितना कम समय ले रही है कार की अपेक्षा? तीन यूनिट कम समय ले रही है। इस तीन यूनिट को अगर ट्रेन रास्ते में बर्बाद कर दे, यानी ये भी तेरह यूनिट समय में पहुंचेगी, कार भी तेरह यूनिट समय में और ट्रेन भी तेरह यूनिट समय में, यानी तीन यूनिट समय ट्रेन जो है अपना रास्ता में बर्बाद कर रही होगी। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि नौ यूनिट समय बर्बाद कर रही है, यानी तीन यूनिट का वैल्यू हमारा क्या निकल के आएगा? नौ मिनट। तो एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगा? तेरह, एक, एक यूनिट हमारा निकल के आ गया तीन मिनट के बराबर। अब हमें क्या निकालना था? हमें निकालना था कार की चाल। हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा था कार की चाल, यानी हम कार का समय निकाल लें तो हम वहां से कार की चाल निकाल पाएंगे, क्योंकि हमें दूरी दिया हुआ है। तो कार जो, कार का समय कितना है? तेरह यूनिट, यानी तेरह यूनिट किसके बराबर हो जाएगा? एक यूनिट तीन मिनट के बराबर है, तो तेरह यूनिट किसके बराबर हो जाएगा? उनचालीस मिनट के बराबर। अब देखिए कार जो है उनचालीस मिनट में अठहत्तर किलोमीटर दूरी तय कर रही है, और हम स्पीड जो निकालते हैं, स्पीड जो है हम कैसे काउंट करते हैं? एक घंटा में तय की गई दूरी को हम स्पीड बोलते हैं। यानी किसी भी यूनिट समय में तय की गई दूरी को हम क्या मानते हैं? स्पीड मानते हैं। तो देखिए ये उनचालीस मिनट में अठहत्तर किलोमीटर का दूरी तय कर रही है, तो अगर हम ये निकाल लें कि साठ मिनट में कितना दूरी तय करेगी, तो जो हमारा दूरी निकल के आएगा वही हमारा स्पीड होगा। तो देखिए उनचालीस मिनट में अगर अठहत्तर किलोमीटर का दूरी तय कर रही है तो हम इसे तेरह से काटेंगे, यानी तीन मिनट में कितना दूरी तय करेगी? छः किलोमीटर का। अगर हम इस साइड बीस से गुना करेंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा? साठ मिनट। तो इस साइड भी हमें बीस से गुना करना पड़ेगा, यानी कार जो है साठ मिनट में एक सौ बीस किलोमीटर का दूरी तय करेगी। यानी यहां से हमारा कार का चाल क्या निकल के आ गया? एक सौ बीस किलोमीटर पर घंटा। हमारा आंसर क्या होगा? एक सौ बीस किलोमीटर पर घंटा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।